सीएससी की तरफ से जो अभी अपडेट दी गई है दोस्तों, जो जितने भी सीएससी यूज़र हैं, चाहे वो बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड करते हो सीएससी से, चाहे उनका जो है एक डिजिटल साइबर कैफ हो, उन सब जो अभी सीएससी को लॉगिन करते समय उनको एक पॉपअप दिखाई दे रहा होगा केवाईसी करने का। इसका क्या मतलब है, कैसे इसे कंप्लीट करना होगा, आज के इस video में हम पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे कि ये yearly kyc किस लिए लाया गया और ये किस किस चीज़ का केवाईसी होगा। अगर अभी आप अननोन हैं, आपके डेस्कटॉप पे अभी तक ये शो नहीं हुआ तो इंतज़ार करिए, आपको बहुत जल्द ये जो है आपको शो कर जाएगा। और ये सभी को करना मैंडेटरी किया गया है। ये सारी चीज़ें आपके मन में कुछ अगर डाउट है तो वो सारी चीज़ें हम आगे क्लियर करने वाले हैं। सो video को बिल्कुल स्किप बिल्कुल स्किप मत करना और हाँ, video complete देखने के बाद दूसरों तक शेयर ज़रूर कर देना और अच्छे लगेगी तो लाइक करके सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। अपनी सीएससी आईडी को जब आप लॉगिन करते हो तो लॉगिन करने के बाद एक अपडेटेड इन्फॉर्मेशन इस तरह का पॉपअप होता होगा, your yearly e K Y C is due, please complete your K Y C and provide residential and kiosk address, please complete your e K Y C. So इसका मतलब है कि ये सीएससी ने जो है yearly kyc अब अपने सभी सीएससी यूजर से लेगा और इसे अपडेट करना होगा, अपने शॉप को अपडेट करना होगा और आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो भी जो मतलब जिसके नाम से सीएससी आईडी है वो डिटेल आपको yearly जो है आपको यहाँ पे अपडेट करना होगा। तो चलिए हम अपडेट करते हैं। अपडेट नाउ पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो VLE profile and kiosk update mandatory for all VLE, यानी कि मैंडेटरी है, आपको करना ही होगा। यहाँ पे आप पर्सनल डिटेल देख रहे हो, जहाँ पे आपको आधार का डिटेल फिल करके आपको यहाँ पे एक वैलिडेट का ऑप्शन मिलेगा। वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे आधार वेरीफाई हो जाएगा। वही आधार डिटेल आपको फिल करनी है जो अपने C S C user I D में आपका अवेलेबल है। Then आपको यहाँ पे स्टेट चूज़ करना है, आपका डिस्ट्रिक्ट एंड सब डिस्ट्रिक्ट आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद जो है आपका विलेज कौन सा है, ये आपकी होती है पर्सनल डिटेल, और आपका रेसिडेंशियल एड्रेस क्या है एज पर आपने जो सीएससी में अपडेट किया था। एंड then second यहाँ पे आपको मिलने वाला है कियोस्क एड्रेस, यानी कि आप शॉप कहाँ पे आपका चलता है, उसका नाम क्या है कियोस्क का आपके, और उसके बाद उसका क्या स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे उसमें मतलब आपका शॉप रेंटल है कि ऑन है या खुद का कैसा है वो आपको यहाँ पे टिक करना होगा। अगर रेंटल है तो रेंटल, ऑन है तो ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन क्या है उसका, रूरल में है कि जो है ये सिटीज़ में है, अर्बन में, तो रूरल और अर्बन में आपको क्लिक कर देना, जैसा भी आपका शॉप जहाँ पे भी है। उसके बाद अपने दुकान का स्टेट, उसके बाद जो है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एंड सब डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद जो है आपका तहसील जो भी होगा वो डिटेल यहाँ पे आपको फिल करनी होगी। एंड then उसके बाद जो है विलेज का नाम चूज़ करना होगा अपने। उसके बाद ग्राम पंचायत का नाम चूज़ करना होगा, जिस ग्राम पंचायत में आपका सीएससी फ़िलहाल जो है वर्किंग में है, ये सारी डिटेल वहीं का ही फिल करना है ताकि इनके सिस्टम में प्रॉपर शो हो जाए। उसके बाद कियोस्क का एड्रेस भी यहाँ पे देना है।
फुल एड्रेस होना चाहिए जहाँ पे आपका शॉप चलता है, यानी कि एट द लोकेशन जो आपका जो चौराहा होता है, जो सिटी में जहाँ पे होता है, उसका डिटेल यहाँ पे आपको फिल करना है। पिन कोड देना है। उसके बाद यहाँ पे दिखाएगा कि आपका करंट पैन कार्ड नंबर ये है, तो इसको कुछ आपको छेड़खानी नहीं करना है। पैन नंबर वही फिल करके अपडेट कर देना है। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डाल के आपको आधार कंसेंट दे के यहाँ पे सबमिट कर देना है। देन यहाँ पे अब आपको जो है एक आधार OTP के लिए बोलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आधार का एक बॉक्स, चेक बॉक्स पढ़ के इसको आपको डिक्लेरेशन देना है। देन यहाँ पे आपका फोर डिजिट का लास्ट का आधार नंबर दिख जाएगा। फिर यहाँ पे मोड दिया हुआ है कि OTP से वेरीफाई करना है कि फिंगरप्रिंट से करना है, वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पे प्लीज़ जनरेट OTP नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप जनरेट OTP पे क्लिक करोगे आपके मोबाइल पे एक OTP आ जाएगा जो आपके आधार से लिंक्ड होगा। एंड देन उसके बाद वहाँ पे फिल करने के बाद आपका ए यहाँ पे पॉपअप आ जाएगा कि your e K Y C has been completed successfully, go to digital Seva portal. यानी कि अब आपका जो यहाँ पे के वाई सी कंप्लीट हो चुका है, yearly kyc. तो इसमें बहुत सारे लोगों का डाउट था, जैसे मैंने शुरू में बताया video के कि कुछ डाउट होगा तो क्लियर करूँगा। इस kyc को कंप्लीट तो करना ही करना है, लेकिन इससे घबराना नहीं है। जब भी आपको पॉपअप आएगा तभी आप इसे कंप्लीट कर सकते हो, इससे आपका कोई नुकसान नहीं होगा सिवाय फ़ायदे के। सो अब जो है आप अपने CSC पोर्टल को लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद कोई भी पॉपअप नहीं आएगा। आपका yearly kyc मैंडेटरी जो भी था वो आपने अपडेट कर दिया है। तो मुझे उम्मीद है कि अब आप अपनी CSC ID को यूज़ कर पाओगे आसानी के साथ, और इस video को भी अच्छी त-, जो video आप मैंने बताया उस video को भी आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा। तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दो, लाइक कर दो। अभी तक अपने चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, video को लाइक कर देना, दूसरों तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं एक और video के साथ में। कुछ भी डाउट रहेगा तो प्लीज़ कमेंट करके नीचे हमें ज़रूर बताना।